हेलो बच्चों, let's read the question. A modification of petiole is, modification of petiole पूछा गया है हमसे। Phyllode है, Phylloclade है, Cladode है या कॉम है। ये चार ऑप्शन में से हमें बताना है इनमें से कौन petiole का मॉडिफिकेशन है। So key concept here is leaf modifications. Leaf जो है वो अलग-अलग तरीके से मॉडिफाई हो जाती हैं ताकि वो एनवायरनमेंट में अच्छे से फिट हो सके, जो वो फ-, अपना एनवायरनमेंट है उसमें बेहतरीन तरीके से रह सके। फाइन। सो लीफ जो होती है, and you should also know about leaf के पार्ट्स। अगर आपको लीफ के पार्ट्स नहीं पता है तो आप कैसे बताएंगे कि petiole क्या है, और जब petiole नहीं पता तो उसका मॉडिफिकेशन कैसे बताएंगे। तो लीफ के पार्ट्स पता होना बहुत ज़रूरी है। सी here, leaf जो होती है वो कुछ इस तरह की, this is simple leaf, ये जो आपको मैंने बना के दिखाया है this is simple leaf. इसके अलावा कंपाउंड लीफ भी होती हैं और कंपाउंड लीफ के भी आगे काफ़ी सारे टाइप्स रहते हैं। This is simple leaf. इसमें जो ये नीचे का पार्ट होता है जो कि स्टेम से अटैच होता है, स्टेम के नोड से लीफ निकलती है, वहां से अटैच होता है, इस पार्ट को हम petiole बोलते हैं। एंड क्वेश्चन में हमसे इसी का मॉडिफिकेशन पूछा गया है। फाइन। और ये जो ऊपर का पार्ट रहता है ये रहता है लैमिना, जहाँ पे मेनली, अ, स्टोमेटा प्रेजेंट रहते हैं एंड फोटोसिंथेसिस होता है, ये होता है लैमिना। बीच में जो पार्ट रहता है ये रैकिस रहता है। इसके अलावा बहुत सारे पार्ट होते हैं लीफ में, स्टिप्यूल होता है, बेस होता है, लेकिन बेसिक अगर आपको बताया इस क्वेश्चन के लिए जो नेसेसरी है वो है petiole and lamina, you should know, and this is simple leaf. और जब लीफ जो है वो, अ, डिवाइड हो जाती है और लीफलेट्स के फॉर्म में डिवाइड हो जाती है तो उसको हम कंपाउंड लीफ बोलने लगते हैं। सो लीफ मॉडिफिकेशंस होते हैं, लीफ अलग-अलग तरीके से मॉडिफाई हो सकती है, जैसे कि कई लीफ जो है वो, अ, स्पाइंस बना लेती है, स्पाइंस की फॉर्म में मॉडिफाई हो जाती हैं ताकि ट्रांसपीरेशन को कम किया जा सके। कुछ जो हैं वो टेंड्रिल्स बना लेती हैं जो कि, अ, क्लाइंबिंग में हेल्प करते हैं अल्टीमेटली प्लांट को। कुछ जो है वो हुक्स फॉर्मेशन करती है, अगेन ये भी क्लाइंबिंग में हेल्प करते हैं प्लांट को, जो कि वीक प्लांट्स होते हैं, वीक स्टेम जिनकी होती है। कुछ जो है वो फाइलोइड्स बनाते हैं। स्टेम के मॉडिफिकेशन में भी फाइलोक्लेट्स बनते हैं। फाइलोक्लेट्स और फाइलोड्स को आप कंफ्यूज ना करिए, दोनों अलग-अलग चीजें होती हैं। वो फाइलोक्लेट्स जो हैं वो स्टेम का मॉडिफिकेशन होता है और फाइलोड्स जो होते हैं वो लीफ का मॉडिफिकेशन होता है। फाइन। Then पिचर्स बना लेती हैं, कुछ लीफ मॉडिफाई होकर के पिचर बना लेती हैं। पिचर होते हैं जैसे कि, अ, कुछ जग जैसे स्ट्रक्चर बना लेती हैं लीफ मॉडिफाई होकर के। कुछ, अ, प्लांट्स में पिचर बनते हैं ताकि रेन वाटर को स्टोर किया जा सके, और कुछ जो है वो इंसेक्ट को कैप्चर करने के लिए और डाइजेस्ट करने के लिए पिचर बनाते हैं। सो, अलग-अलग तरह के मॉडिफिकेशंस हैं। Will see about phyllodes कि फाइलोड्स क्या होते हैं। सी this diagram, इसमें जो ये आपको फर्स्ट, अ, तस्वीर दिखाई गई है, ये आपको दिखाया गया है कंपाउंड लीफ। कंपाउंड लीफ इसमें प्रेजेंट है क्योंकि लीफ जो है वो टूट करके लीफलेट्स में अब ब्रेक हो गई है। लीफलेट्स यहाँ पे प्रेजेंट आपको दिख रहे हैं, कंपाउंड लीव्स आपको दिखाई गई हैं। See these are, these are leaflets.
These are leaflets. Compound leaf है, ये बाइपिन्नेट लीफ है क्योंकि रैकिस पर दो साइड पर दो रो में लीफलेट्स लगे हुए हैं, इसको, इसको बोलते हैं बाइपिन्नेट। बाई मतलब दो होता है, बाइपिन्नेट लीफ इसको बोला गया है। तो क्या होता है, अ, Phyllode में, this is about phyllode. Phyllode में आपको क्या मिलता है कि जो petiole पार्ट होता है, petiole मतलब जो कि लीफ की डंडी होती है, ये वाला जो पार्ट होता है, ये क्या होता है, ये एक्सपेंड हो जाता है, फ्लैट हो जाता है लाइक लीफ, मतलब ये एक्सपेंड हो जाता है और फ्लैट हो जाता है। और क्यों होता है, ताकि ये फोटोसिंथेसिस कर सके। तो इन शॉर्ट इसने जो लैमिना का काम है फोटोसिंथेसिस का, वो ओवरटेक कर लिया है petiole ने। petiole फ्लैट हो गया है, एक्सपेंड हो गया और वो फोटोसिंथेसिस करने लगा है। This is petiole. यहाँ पे petiole क्या हो गया है, एक्सपेंड हो गया है, petiole एक्सपेंड हो गया है और वो फोटोसिंथेसिस करने लगा है। तो Phyllode का मतलब यही होता है, दिस इज petiole जो कि एक्सपेंड हो गया है। और अब ये यहाँ पर इसको हम क्या बोलने लगते हैं, हम इसको बोलने लगते हैं Phyllode. सो एक पा-, एक टाइम पर आके ऊपर का जो पार्ट होता है, यहाँ पर ये कहीं पर, अ, जो ऊपर का, अ, लीफ वाला पार्ट होता है, लैमिना वाला पार्ट, वो खत्म ही हो जाता है एक पॉइंट पे आके। और किस, किसी किसी पॉइंट पे आपको ये वाला स्ट्रक्चर भी दिखाई देगा कि उस पर ऊपर थोड़े बहुत से लीफलेट्स लगे हुए हैं, लेकिन petiole जो है वो एक्सपेंड हो गया है और फोटोसिंथेसिस करने लगा है। इसका मेन मकसद ये होता है कि ताकि रिड्यूस हो सके ट्रांसपीरेशन, मतलब वाटर लॉस कम किया जा सके, क्योंकि petiole क्या होता है वो वर्टिकली प्लेस्ड होता है तो पानी का इतना लॉस नहीं होता है, that is vertically placed, it is vertically placed, तो पानी का लॉस कम होता है। दूसरा जो स्टोमेटा होता है वो बहुत कम प्रेजेंट होता है इस पर, जिसकी वजह से पानी का लॉस ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। तो जो petiole है वो एक्सपेंड हो जाता है, फ्लैट हो जाता है ताकि फोटोसिंथेसिस का फंक्शन कर सके, और वो लैमिना से ओवरटेक कर लेता है फोटोसिंथेसिस का फंक्शन। और ये क्यों होता है, ताकि पानी के लॉस को कम किया जा सके। तो अब ऑप्शंस हम देखते हैं। ऑप्शन दिया गया है Phyllode, तो ra-, first one is the right option, क्योंकि मॉडिफिकेशन ऑफ petiole क्या है, Phyllode है। Phylloclade की अगर बात करें, क्लेड जो होता है, ये टर्म जो होता है वो स्टेम के लिए यूज किया जाता है और फाइलो टर्म लीफ के लिए आता है। तो यहाँ पे Phylloclade में नाम से ही क्लियर हो रहा है कि वो स्टेम जो लीफ की तरह मॉडिफाई हो गई है, मतलब स्टेम लीफ की तरह मॉडिफाई हो गई ताकि वो फोटोसिंथेसिस कर सके। तो डायरेक्टली इसमें दिख रहा है कि ये स्टेम का मॉडिफिकेशन है, तो ये आंसर नहीं हो सकता। Cladode जो है अगेन ये स्टेम का मॉडिफिकेशन होता है, एंड कॉम जो है ये भी स्टेम का मॉडिफिकेशन होता है जो कि आपको कोलोकेशिया में मिलता है। तो with this right answer is first only, that is phyllode, जो कि क्या है, petiole का मॉडिफिकेशन है। तो right answer is first. Hope you understood it well. All the best.